अस्सलाम वालेकुम dear students, my name is Rida Khalid और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक और ज़बरदस्त और बड़ा ही दिलचस्प और इंटरेस्टिंग ऑक्सफोर्ड Progressive English का एक और चैप्टर। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम ऑक्सफोर्ड Progressive English पढ़ रहे हैं, Unit 6 कर रहे हैं। Unit 6 के कुछ लेसन हम कंप्लीट कर चुके हैं और आज का हमारा लेसन है लेसन नंबर 5। चलते हैं बोर्ड की तरफ जहां मैं आपको बताऊंगी कि आज के लेसन में ऐसा क्या इंटरेस्टिंग है और हम क्या करने वाले हैं। So dear students, before I move on to my today's lecture, मैं आपसे कुछ सवाल करना चाहती हूँ। आप मुझे बताएं कि जब आप नर्सरी में या प्ले ग्रुप में थे या बहुत छोटी क्लासेस में थे या घर पे जब आप बहुत छोटे थे तो आपकी मामा या आपकी बहन भाई आपको कुछ राइम्स या कुछ पोएम्स सुनाया करते थे? बिल्कुल। क्या वो पोएम्स आप भी उनके साथ पढ़ते थे, सिंग करते थे? बिल्कुल। आज का हमारा टॉपिक जो है वो भी एक बहुत अच्छी पोएम के बारे में है। आपसे मैं ये सवाल करना चाहूंगी, बच्चों मुझे बताओ कि जब आप वो पोएम पढ़ते थे तो कौन सी ऐसी चीज थी जो बार बार उस पोएम में आती थी? कुछ ना कुछ ऐसा था, कुछ वर्ड्स ऐसे थे जो बार बार उसमें आते थे। ठीक है, बहुत सारी ऐसी बातें थी जो उस पोएम में हमें पढ़ने के लिए आनी चाहिए और आपने बहुत खूबसूरती से अपनी छोटी क्लासेस में उसको पढ़ा और अपनी टीचर का साथ दिया। आज का हमारा लेसन भी इसी बारे में है। चलते हैं बोर्ड की तरफ जहां मैं आपको बताऊंगी, एक्सप्लेन करूंगी कि आज हम क्या पढ़ेंगे। स्टार्ट करती हूँ। आज हमारा Oxford Progressive English Grade 5 के बारे में हम पढ़ रहे हैं। यूनिट है हमारा Unit 6 Triathlete. हम ऑलरेडी इस बारे में बात कर चुके हैं। Triathlete क्या होता है? Triathlete एक ऐसा शख्स, ऐसा पर्सन, ऐसा स्पोर्ट्समैन है जो तीन एथलीट एथलेटिक गेम्स एक साथ खेलता है। ठीक है, वो तीन गेम्स कौन सी हैं बोर्ड पे लिखते हैं, एक छोटी सी रिवीजन होती जाएगी साथ साथ। रनिंग, एक Triathlete रनिंग करता है, एक Triathlete साथ साथ साइकिलिंग करता है और एक Triathlete साथ साथ स्विमिंग भी करता है। ठीक है, और ना सिर्फ स्विमिंग, साइकिलिंग और रनिंग करता है, साथ साथ इनकी चैंपियनशिप्स और इनके कॉम्पिटिशन्स में पार्ट भी लेता है और जीता भी है। तो ये था हमारा Triathlete का इंट्रोडक्शन। आज हम करने वाले हैं lesson 5 which is about reading. ठीक है, इस लेसन में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हमने रीडिंग किस चीज की करनी है। रीडिंग एक टेक्स्ट की नहीं है, रीडिंग एक कॉम्प्रिहेंशन नहीं है। इस दफा हम रीडिंग करने वाले हैं एक पोएम की। जी हाँ, आए देखते हैं इस पोएम का नाम क्या है और वो किसने लिखी है और इसको पढ़ने के लिए हमें कौन कौन सी इंपॉर्टेंट और बहुत जरूरी बातें हमें याद होनी चाहिए। ये सब बातें आज आपको Miss Ridah सिखाने वाली हैं। सबसे पहले देखते हैं इस पोएम का नाम क्या है। इस पोएम का नाम है you are old father William.
You are old Father William. मेरे साथ इसको रिपीट कीजिएगा, इसलिए मैंने दो दफा आपको बताया है। It is adapted from Lewis Carroll's Alice's Adventures in Wonderland. ये अडॉप्ट की गई है, यानी कि ली गई है किससे? लुईस कैरल जो है ये हमारा राइटर है या ऑथर है या पोएट है, ठीक है। हम इसको यहाँ पर लिख देते हैं, ये हमारा है पोएट का नाम, ठीक है। लुईस कैरल्स की ये जो पोएम है उसका नाम है योर ओल्ड फादर विलियम्स। और लुईस कैरल्स किस चीज के लिए मशहूर है? आगे लिखा हुआ है एलिसेस एडवेंचर्स इन वंडरलैंड। अब कौन मुझे ये बताएगा कि एलिसेस एडवेंचर्स इन वंडरलैंड क्या है? बिल्कुल, ये एक मूवी है जो कि बहुत सारे बच्चों ने देखी होगी। इट्स अबाउट अ प्रिंसेस, एक छोटी सी लड़की प्रिंसेस के बारे में है जो कि एक डिफरेंट वर्ल्ड में चली जाती है जिसका नाम है वंडरलैंड, यानी ख्याली दुनिया, और वहां पर वो क्या क्या एडवेंचर्स करती है, ये पूरी मूवी इस बारे में है। आप जरूर इसको देखिएगा अगर आपने नहीं देखी हुई, ठीक है। ये उस बुक से, उस बुक से ली गई है पोएम, इसका नाम है योर ओल्ड फादर विलियम्स, ठीक है। अब फादर विलियम एक फादर है, एक प्रीस्ट है, ठीक है। उनके बारे में ये है कि वो किस तरह के थे, किस नेचर के थे, क्या बातें करते थे, क्या बातें बताते थे। तो ये बेसिकली एक डायलॉग है। अगेन ऐसी एक बात है, एक मुकालमा है, कॉन्वर्जेशन है बिटवीन टू पीपल। कौन से दो लोग हैं? एक बॉय है और एक फादर विलियम है, ठीक है। और ये स्टेटमेंट उस बॉय ने ही दी है, योर ओल्ड फादर विलियम्स, आप बूढ़े हो गए हैं, ठीक है, आप ये सब मत करें, ठीक है। ये उस बॉय की या उस लड़के की बातें हैं। सबसे पहला पार्ट आज का हमारा है exercise number one is read the poem and choose the correct word. आपने देखना है कि आपने इस पोम को पढ़ना है और उसका एक करेक्ट वर्ड ढूंढना है। कहाँ करेक्ट वर्ड ढूंढना है? इस स्टेटमेंट के नीचे, इस क्वेश्चन के नीचे एक स्टेटमेंट दी गई है, Father Williams is young और ओल्ड फॉर हिज एज। इस सवाल का जवाब आपको कब मिलेगा? जब आप पूरी पोएम पढ़ चुकेंगे, ठीक है। आपने इस स्टेटमेंट को एज इट इज रहने देना है, पूरी की पूरी पोएम आपने पढ़नी है, ठीक है। और उसके बाद दोबारा आपने ऑन द टॉप आना है और टॉप पे जो ये लाइन, ये जो स्टेटमेंट लिखी है, इसके अंदर आपने एक आंसर सिलेक्ट करना है कि जब आप वो पोएम पढ़ चुके हैं तो आपको क्या पता चले कि फादर विलियम अपनी एज के हिसाब से बहुत बूढ़े हैं या ही स्टिल यंग। इस बात का जवाब आपको सिर्फ तब मिलेगा जब आप अपनी बुक के अंदर से इस पोएम को पढ़ेंगे। Reading strategies for reciting a poem. अब बच्चों यहाँ पर बात बहुत गौर से सुनने वाली है। जब आप बचपन में पोएम्स पढ़ते थे वो आप सिंग करते थे, ठीक है। आप छोटे थे, आपको बहुत सारी बातों का नहीं पता था, तब पोएम को पढ़ना is more like a fun activity, ठीक है। यहाँ पर पोएम को पढ़ना एक हम नई स्ट्रैटेजी सीख रहे हैं कि पोएम्स को रिसाइट कैसे किया जाता है। ये बात बहुत आपने गौर से देखनी है कि मैंने यहाँ पे वर्ड रिसाइटिंग यूज किया है, यानी कि रिसाइट करना है हमने पोएम को रिसाइट कैसे करना है उसके हमारे पास कुछ बहुत बेसिक यहाँ पर मैंने स्ट्रैटेजीज लिखी हैं। स्ट्रैटेजीज से मुराद कुछ अहम तरीके, ठीक है, ठीक है, ये हमारा मतलब है स्ट्रैटेजीज का। अब रीडिंग स्ट्रैटेजीज किसके लिए है जी? रिसाइटिंग अ पोएम। सबसे पहली बात आ जाती है टोन। आपने देखना है आपको ये टोन क्या होती है। टोन होती है कि आप जब बात कर रहे हैं या पोएम पढ़ रहे हैं तो आपकी आवाज कैसी आ रही है। क्या आप उसको बहुत जोर के साथ पढ़ेंगे या आप बहुत धीमे लहजे में पढ़ेंगे? आपकी आवाज बहुत तेज आएगी या आपकी आवाज बहुत सॉफ्ट आएगी? ठीक है, ये है, होती है टोन। आपने देखना है कि टोन आपने कैसी रखनी है और ये आपको कैसे पता चलेगा कि आपने टोन कैसी रखनी है? टाइटल का नाम पढ़ के। ठीक है, टाइटल में लिखा है योर ओल्ड फादर विलियम। ठीक है, आप देखें इसको देख के थोड़ा सा शरारत का एक आंसर आपके जहन में आ रहा होगा कि शायद फादर विलियम्स जो हैं कुछ शरारतें कर रहे हैं, तो वो बच्चा कह रहा है father Williams you are old now, आप बूढ़े हो गए हैं, ऐसे काम मत करें। ठीक है, सो इसीलिए आपने देखना है कि टोन क्या होगी। इस पोम के लिए मैं आपको यहाँ लिख देती हूँ रेड मार्कर के साथ ताकि आपको पता चले कि इसकी पोएम क्या है। पोएम की टोन है फनी। ठीक है, एक फनी वे में एक लाइट टोन के साथ आप इसको पढ़ेंगे। ठीक है, क्योंकि ये बहुत एक फन, फन तरीके से लिखी गई है। उसके बाद बात करते हैं मूड की। अगेन टोन और मूड आपस में बहुत ज्यादा मैच करते हैं। ठीक है, पहले चलते हैं एंटोनेशन की तरफ। एंटोनेशन में हमारे पास क्या आता है? एंटोनेशन में आता है कि आपने अपनी पोएम को पढ़ते हुए पंक्चुएशन का ध्यान भी रखना है। पंक्चुएशन से मुराद जहां पर एक कॉमा आ गया, जहां पर एक फुल स्टॉप आ गया, जहां पे एक्सक्लेमेशन मार्क आ गया, जहां पे क्वेश्चन मार्क आ गया, जहां पर आपके पास कोई मजीद और एक पंक्चुएशन आ गई, आपने उसको कैसे बोलना है। अगर एक कॉमा है थोड़ा सा पॉज देना है, फिर दोबारा अगला सेंटेंस पढ़ना है, अगली वर्स पढ़नी है। फुल स्टॉप आ गया, रुक जाना है, मतलब कि यहाँ पे वर्स खत्म हो गई, अब यहाँ पे एक सांस लेना है, फिर अगले वर्स की तरफ जाना है। एक्सक्लेमेशन मार्क, ये मार्क हमेशा तब वहां लगाया जाता है जहां पर आप किसी बात के ऊपर बहुत एक्साइटमेंट का इजहार कर रहे हैं या बहुत सैडनेस का इजहार कर रहे हैं, इमोशंस की बात कर रहे हैं। ठीक है, बहुत खुशी हो गई, बहुत सैडनेस हो गई, शॉक हो गया एकदम से, तो वहां पर आपने एक्सक्लेमेशन मार्क जहां पर होगा, आपकी एंटोनेशन वहां क्या होगी, एक्साइटमेंट या सैडनेस। ठीक है, इसी तरह क्वेश्चन मार्क की बात करते हैं। अब जब क्वेश्चन की बात आप करें तो आप जब क्वेश्चन पूछते हैं, क्वेश्चन के बारे में पढ़ते हैं, तो क्वेश्चन की एक टोन, एक एंटोनेशन ऐसी होनी चाहिए कि आपको लगे कि आप सवाल पूछ रहे हैं। जैसा कि if I ask you what are you doing today, So my question, my expressions, my intonation is basically focusing on the question mark. मेरी आवाज, मेरी इंटोनेशन उस क्वेश्चन मार्क के ऊपर जा रही है। अगर क्वेश्चन मार्क है एंड पे तो आप उसको ऐसे बोलेंगे कि वो लगे कि आप सवाल पूछ रहे हैं, ठीक है? ऐसा नहीं कि आप एक सेंटेंस बोल रहे हैं। थोड़ा सा इन चीजों का डिफरेंस है। आप जैसे जैसे अपनी पोएम को पढ़ते जाएंगे आपको साथ साथ उसकी एक्सप्लेनेशन और इन इंटोनेशन का अंदाजा होता जाएगा, ठीक है? रिपीट करते जाइएगा, प्रैक्टिस करते जाइएगा। Moving on to the third part, this is mood. Mood क्या होता है? अब आप देखें कि जब हमने बात की कि टोन फनी होगी तो मूड भी क्या होगा? दैट्स राइट, मूड होगा फनी। अगेन लाइटर मूड में, फनी मूड में, ठीक है, इस तरह आपने पढ़ना है। मूड्स किन तीन तरह के मूड हो सकते हैं, या सैड हो सकता है, या फनी हो सकता है, या बहुत सीरियस हो सकता है, ठीक है। तो बहुत सीरियस टॉपिक पे डिस्कशन जैसे हो रही है, जैसे वॉर्स वगैरह के बारे में, या कोई प्रीवियस हिस्ट्री के बारे में जो बहुत सैड गुजरी है, ठीक है। Number four is rhymes. Okay, rhymes क्या होती हैं? आपने इस चीज का ख्याल रखना है कि स्ट्रेटजीज के अंदर जहां राइम्स आ रही हैं, एक स्टेंजा या एक वर्स के अंदर या दो वर्सेस में या तीन वर्सेस में या चार वर्सेस में, जैसे जैसे राइम्स आ रही हैं आपने उसको राइम करके बोलना है, ठीक है। यानी वर्ड्स को, इसको कहते हैं थोड़ा लिंगर ऑन करके, यानी थोड़ा लटका के या थोड़ा स्टाइल के साथ बोलना है, उसको कहते हैं राइम्स। राइम्स के बारे में मजीद जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो मैं आपको दूंगी बोर्ड के अगले हिस्से में। लास्ट है हमारे पास वॉइस, ठीक है। अब वॉइस इंपॉर्टेंट है। पोम पढ़, पढ़ते हुए आपने ये चीज देखनी है कि वॉइस आपकी क्या है। Again tone is different, tone कुछ और होती है। अब वॉइस आपने देखनी है कि अगर आप बहुत सॉफ्ट बोल रहे हैं लेकिन आपकी आवाज इतनी ऊंची है कि आप उसको बता नहीं पा रहे हैं, आपकी पढ़ाई का मकसद ही खराब हो गया है, किसी को समझ नहीं आ रही, तो आपकी पोएम रिसिटेशन का कोई फायदा नहीं, ठीक है। वॉइस क्या होनी चाहिए? वॉइस आपकी होनी चाहिए आपकी टोन से रिलेटेड। फॉर एग्जाम्पल अगर आप बच्चों को पोएम पढ़ के सुना रहे हैं तो आपकी वॉइस बच्चों के लिए कैसी होगी? बहुत सख्त होगी? बिल्कुल भी नहीं। आपकी वॉइस बच्चों के लिए बहुत सॉफ्ट होगी, ठीक है। अगर आप अपने किसी पेरेंट को पढ़ के सुना रहे हैं तो आपकी वॉइस थोड़ी डिफरेंट होगी, ठीक है। ये बातें आपने साथ साथ सीखेंगे हम और हम इसको साथ साथ प्रैक्टिस भी करेंगे। चलते हैं बोर्ड के अगले हिस्से की तरफ, जहां मैं आपको मजीद बताऊंगी कि राइम्स क्या होती हैं और उनको कैसे यूज किया जाता है। आइए। So my dear students, the second part of the board has something on it, rhymes. अब राइम्स क्या होती हैं? राइम्स की मैंने यहाँ डेफिनेशन लिखी है, ठीक है। ये डेफिनेशन मैंने खुद से लिखी है, मैं इसको एक दफा पढ़ के आपको सुनाऊंगी और आप देखेंगे कि आपको उसकी कितनी समझ आ रही है। उसके बाद हम इसकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं।
Words in a poem that have the same sound but different meanings. They are typically found at the end of each verse. ठीक है, अब यहाँ बारी बारी इसको स्प्लिट करते हैं। एक पोएम के अंदर ऐसे वर्ड्स दैट हैव द, दो बातें, पहली बात they have the same sound but different meanings. ठीक है, ये आपका आ गया सेकंड पार्ट। पहली क्वालिटी क्या होगी कि वो है सेम साउंड्स के साथ, दूसरी क्वालिटी क्या होगी कि वो होते हैं डिफरेंट मीनिंग्स के साथ। दूसरी बात क्या लिखी है, they are typically found at the end of each verse. Verse क्या होती है? वर्स होती है वो लाइन या आपकी पोएम के अंदर लिखी गई एक एक लाइन, एक एक सत्र जिसको कहते हैं, वो एक एक लाइन एक एक वर्स कहलाती है। ठीक है, यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिखी है, मेरे पास यहाँ पे दो वर्सेस दी गई हैं। ठीक है, आपने इसको देखना है। पहली वर्स ये है, and I have grown unreasonably fat, what could be the reason for that. अब आप एक चीज देखें, जैसे मैं इसको पढ़ रही हूँ, मेरे एक्सप्रेशंस और मेरी इंटोनेशन, मेरी टोन, मेरी वॉइस को देखिएगा और सुनिएगा गौर से। And I have grown unreasonably fat, what could be the reason for that. अब आपने देखना है, दो बातें हैं। सबसे पहले मैंने जिन लफ्जों पे जोर डाला, जिनके साथ मैंने एक्सप्रेशंस के साथ जो लफ्ज बोले, जिनकी आवाज एक जैसी है, आखिर की आवाज एटी एटी, आखिर की आवाज एक जैसी है और इनका मीनिंग है डिफरेंट, लेकिन क्या है, सेम साउंड। तो ये हमारे क्या हुए, ये हमारी हो गई आज की राइम्स। ठीक है, अब आप देखें इंटोनेशन क्या था, यहाँ पर कोई खास इंटोनेशन नहीं है, कोई क्वेश्चन मार्क नहीं है, सिर्फ एक कॉमा यहाँ पर दिया गया है फैट के बाद, वहां पर मैंने थोड़ा सा ब्रेक दिया और उसके बाद मैंने अगली वर्स पढ़ी, लेकिन अगली वर्स में कहीं पर भी कुछ क्वेश्चन मार्क या कोई एक्सक्लेमेशन मार्क फिलहाल नहीं दिया गया, लेकिन आपकी पोएम में दिया गया है। आप उसको जब पढ़ेंगे तो जैसे एक्सप्रेशन मैंने आपको सिखाए हैं बिल्कुल वैसे एक्सप्रेशन से आप पढ़ेंगे। ठीक है, ये हो गई हमारी राइम्स। अब राइम्स की फर्दर कुछ एग्जाम्पल्स जो मैं आपको करवाना चाहूंगी, जो आपकी इस poem your old father Williams के अंदर दी गई हुई है। ठीक है, स्टेंजा, स्टेंजा क्या होता है? अब मैंने यहाँ लिखा है rhymes in you are old father Williams. ठीक है, फादर विलियम्स आप बूढ़े हो गए हैं, ये हमारी पोएम है आज की, और इसके अंदर कुछ राइम्स दी गई हैं। अब ये जो मैंने लिखा है stanza 1, stanza 2, stanza 3, stanza 4, stanza 5 and stanza 6, ये छह स्टेंजास क्या हैं?
ये स्टैंजाज हैं आपकी चार verses. Four verse makes one stanza. जब आपकी चार लाइनों वाला एक शेर हो जिसको हम उर्दू में बंद कहते हैं, वो हमारा होता है स्टैंजा। तो स्टैंजा क्या होता है? जिसमें चार वर्सेस हैं। अब इसमें दो वर्सेस थी इस एग्जाम्पल में, ये स्टैंजा नहीं है, ये वर्स ही कहलाएगी। लेकिन जब स्टेंजा की बात करें तो मतलब चार वर्सेस, आपकी बुक में कुल छह वर्सेस दी गई हैं, सॉरी छह स्टैंजास दिए गए हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है, वन टू सिक्स। आपने इन स्टैंजास को देखते हुए देखना है कि आपने आइडेंटिफाई करना है कहाँ कहाँ पर हमारे पास राइम्स दी गई हैं। अब मैंने यहाँ पर सारी राइम्स लिख ली हैं, मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि राइम्स एक्चुअली है क्या। ये बेसिकली एक एक्सरसाइज है, ठीक है। मेरे साथ इसको देखें। वाइट, क्या साउंड आ रही है एंड पे? टी की। राइट साउंड क्या है? टी। एंडिंग साउंड क्या है दोनों की? सेम, लेकिन वर्ड्स भी डिफरेंट है, मीनिंग्स भी डिफरेंट है, लेकिन क्या है ये? दे राइम, इनकी आवाज एक है। ब्रेन, एन, ठीक है, लास्ट साउंड अगेन, जो एन है ना एंड का, ये है अगेन क्या हो गया? सेम। स्टेंजा नंबर थ्री क्या है? उसके अंदर दो वर्ड्स हैं, आप ढूंढेंगे फैट, दैट, क्या वर्ड सेम है? एट, एट, ये एट एट क्या हो गया? सेम। स्टेंजा फोर में आपके पास आएंगे दो लफ्ज, फिट, बिट, ये हमारे क्या हो गए? अगेन इट्स इजी, दोनों की लास्ट साउंड क्या थी? सेम, वर्ड्स थे डिफरेंट, मीनिंग्स थे different. Next is ever, clever, E R E R, आखिर की लफ्ज, आखिर के दो अल्फाबेट्स क्या थे? Same. Again words are different, meanings are different, but sounds are same. Stanza six, cares, downstairs. अब आर ई एस की बात है ना, रिज, एंड पे यहाँ क्या है? रिज। स्टेयर्स एंड केयर्स, साउंड क्या हो गई? सेम, वर्ड्स हो गए डिफरेंट, लेकिन क्या करते हैं ये आपस में? They rhyme, they have the same sound. Okay, शुरू से देखते हैं राइम्स क्या है, same sound, different meanings, and they are found at the end of each verse. ठीक है, उसके बाद कभी ये in the middle of verse भी हो सकते हैं, आपकी पोएम के अंदर ये मिडल ऑफ द वर्सेस भी हैं, वर्सेस के दरमियान में भी लिखे गए हैं, लेकिन मोस्टली, मोस्टली हम बात करते हैं ना, तो ये कहाँ आती है? At the end of each verse. उसके बाद मैंने आपको एग्जाम्पल से समझाया राइम्स क्या है। ये जो राइम्स दी गई हैं, ये राइम्स आपकी उस पोएम में है, your old father Williams. Okay, Now I I am pretty sure कि आपको ये क्लियर हो गया होगा because it is very easy and it is fun activity. Now moving on to the third part of the board where I will further explain you कि आज की एक मजीद इंटरेस्टिंग एक्टिविटी क्या है, नेक्स्ट एक्सरसाइज क्या है। चलते हैं बोर्ड के अगले हिस्से की तरफ। So dear students, here we go. Second exercise of the day is mark the statements true or false. हमारी ये जो स्टेटमेंट्स हैं इनको हमने करना है या तो ट्रू या हमने बताना है कि ये है फॉल्स। कैसे बताएंगे हम? हमारे पास जो पोएम दी गई है हम उसको पढ़ेंगे। अभी आप तक आपने नहीं पढ़ा, आप इस वीडियो को पॉज करें, पोएम को पढ़ के दोबारा मेरे पास आए, हम बोर्ड पे दिए गए इन ट्रू फॉल्स को सॉल्व करते हैं। उम्मीद है आप ये पढ़ चुके होंगे। अब मैं आपको बताऊंगी ये सेंटेंसेस और आप मुझे बताएंगे कि ये ट्रू है या फॉल्स है। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है Father William once thought that headstands were bad for the brain. Father William ने क्या सोचा एक दफा कि हेड स्टैंड यानी सर के बल खड़ा होना। Father William was a very naughty person, बहुत नॉटी थे, तो वो क्या सोचते थे कि headstands were bad for the brain. उनको लगता था कि एक टाइम पे कि हेड स्टैंड्स क्या थे, उनके दिमाग के लिए ठीक नहीं थे जब वो यंग थे। क्या ये बात ट्रू है या false? Absolutely, this is true. So we will just write a T here, okay? Next is Father William jokes that he has no brain in his head. Father William बता रहे हैं इस पोएम में that I have no brain in my head. मेरे सर में दिमाग नहीं है। Isn't that funny? इसीलिए अब आप मुझे बताएंगे कि ये बात ट्रू है या फॉल्स? एब्सोल्युटली। फादर विलियम इस बारे में बिल्कुल जोक करते हैं कि उनके दिमाग, सर में दिमाग नहीं है। ठीक हो गया। Number three, Father Williams has lost a lot of weight. Father Williams का वेट यानी वजन कम हो चुका है। Exactly, no, he is not, he has not lost any weight, क्योंकि उस वेट के बारे में बात की जा रही है और वो बच्चा पूछ रहा है कि फादर विलियम्स आपका तो बहुत वेट बढ़ गया है, you have grown so much fat, आप पहले से बहुत मोटे हो गए हैं। ठीक है। Number four, the boy is surprised that Father William can still do gymnastics. So जो लड़का है क्या वो सरप्राइज्ड है कि Father William is so old now but he is still doing all the gymnastics. वो हेड स्टैंड्स कर रहे हैं, वो फ्लिप्स कर रहे हैं, वो कैसे भी अपनी नोज पे फिश को रख के एक्ट्स कर रहे हैं, सारे जिम्नास्टिक्स कर रहे हैं। तो आपको क्या लगता है कि वो बॉय शॉक्ड था, सरप्राइज था? बिल्कुल, this is again true.
Next is Father William has no sense of balance. क्या ये बात सही है या गलत है? क्या फादर विलियम को बैलेंस के बारे में पता है कि अपनी बॉडी को कैसे बैलेंस करना है? ट्रेम्बल नहीं करना, झटके नहीं खाने। बिल्कुल, इसीलिए तो फादर सारी जगलिंग और सारी जिम्नास्टिक्स जिम्नास्टिक्स कर सकते हैं। So this is a false statement, ठीक है? Moving on to the sixth one, Father William agrees to answer all the boy's questions. उस बॉय ने उस पूरी पोएम के अंदर फादर विलियम से कितने सवालात किए? हर वर्स में एक सवाल किया, सिक्स क्वेश्चंस किए। सो फादर विलियम ने अग्री किया सारे सवालों के जवाब के लिए। Exactly, he agreed to answer all the boy's question. So हम यहाँ लिखेंगे this is a true statement. So my dear students, ये हमने आज की जो हमारी एक्सरसाइज नंबर टू थी, mark the statements true and false, हमने सारे सेंटेंसेस को पढ़ा, हमने देखा कि ये स्टेटमेंट्स या ये सेंटेंसेस ट्रू थे या फॉल्स थे। ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। आप मेरे साथ इसको अपनी बुक पे सॉल्व कर लें। उसके बाद आज मैं आपको सिर्फ एक छोटा सा रिकैप दूंगी। देखेंगे आज हमने क्या क्या पढ़ा। हम यहाँ पे सिर्फ बुलेट्स में यानी पॉइंटर्स बना के सिर्फ लिखेंगे कि हमने आज क्या सीखा। सबसे पहले हमने देखा reading strategies for reciting a poem. एक पोएम को पढ़ने के लिए क्या रीडिंग स्ट्रेटजीज हो सकती हैं। हमने देखा फाइव स्ट्रेटजीज थे, टोन, इंटोनेशन, आपकी वॉइस, आपकी साउंड, एवरीथिंग एल्स। उसके बाद हमने देखा कि राइम्स क्या होती हैं। ठीक है, राइम्स भी हमारी एक रीडिंग स्ट्रेटजी है कि राइम्स को राइम्स की तरह किया जाए, उसको उस तरह बोला जाए लिंगर करके। ठीक है, राइम्स हमने सीखी। हमने साथ क्या की, हमने एक्सरसाइजेस सॉल्व की, एक्सरसाइज वन एंड टू। आपका होमवर्क क्या है, आपने इसको रीड करना है, रीड और I must say recite. Now you know how to recite, recite the poem. कौन सी पोएम आपने पढ़नी है? योर ओल्ड फादर विलियम। ठीक है, ये आपका होमवर्क है, आपने इस पोएम को रिसाइट करना है, सिर्फ पढ़ना नहीं है। रेसिटेशन आप कैसे करेंगे? इन रीडिंग स्ट्रेटजीज को यूज करते हुए। ठीक है, ये था आपका आज का काम और आज का लेक्चर यहाँ खत्म होता है। आई होप आज की फन एक्टिविटीज आपको बहुत पसंद आई होंगी और आप मुझसे प्रॉमिस करें कि आप घर पे रहते हुए ये सब पोएम्स को जरूर पढ़ेंगे। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज।